हम जम्मू कश्मीर वाले ये नहीं सोच सकते थे कि जो इतनी बड़ी ड्राइव जो अभी ये हम देखने में आई है लास्ट कुछ दिनों में, तो इतने बड़े लोगों के हाथ जिनकी अप्रोच जो है वो सोचते थे कि हम सर्वोपरा हैं, मतलब कानून जो है वो हमारे नीचे रहता है और ये रियासत या ये सियासत जो है वो हमसे शुरू होके हम पे ही जो है ख़त्म हो जाती है। तो ये एक बहुत बड़ा डिसीज़न हुआ। लेकिन ये ये हाई कोर्ट की जो डायरेक्शन पे ये चल रहा है, इसको प्रॉपर वे से होना चाहिए। इसमें आ, मैं तो आपके माध्यम से एलजी साहब से ये गुजारिश करूँगा कि पिक एंड चूज़ ना किया जाए कि जो रूलिंग पार्टी के कुछ मेम्बरान हैं जो उन्होंने भी इंक्रोचमेंट किया है तो उसको भी जो वाबस्ता जो है उसको लाना चाहिए कि जो डिसीज़न है, जो हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है, उस पर पिक एंड चूज़ ना हो कि ये एनसी से रिलेटेड हैं या कांग्रेस से रिलेटेड हैं जो या जो अपोजिशन में पार्टीज़ हैं उनसे रिलेटेड हैं। नहीं, जिन्होंने भी करा है, जिन्होंने भी इसको, इस रियासत को हमारी को लूटा है और जो आज बिलियनर्स बने हुए हैं, तो वो सबका जो है वो हिसाब यहीं पे चुकता होगा और होना भी चाहिए।
आजकल ब्रेकिंग इशू यही है, पूरी जे के यूटी में लैंड को इविक्शन आर्डर के हिसाब से। तो ऐसा है कि पहली सी बात है, ये एडमिनिस्ट्रेशन का स्टेप नहीं है, ये विधायक न्यायपालिका का है। उस न्यायपालिका को मानते हुए इस एलजी एडमिनिस्ट्रेशन ने जितनी भी लाख हज़ार कनाल थी इस इलीगल एनक्रोचमेंट की थी, चाहे वो काचराई लैंड हो चाहे स्टेट गवर्नमेंट लैंड हो, इलीगल एनक्रोच किया हुआ था, उनमें जो बड़े बड़े माफिया जितने भी पॉलिटिकल हमारे एक्स चीफ मिनिस्टर रहे हैं, आप देखिए जम्मू में तो है, कश्मीर में भी है, पूरे डिस्ट्रिक्ट में है सारा। तो अभी ये ब्रेकिंग न्यूज़ यही है कि सब जगह रिट्रीव हो रही है लैंड। और रहा सवाल ऐसा है कि इलीगल लैंड इलीगल लैंड थी, बायर बी बेयर, बहुत सी ऐसी बातें हैं यहाँ पे कब्जे पे लैंड बिकती रही है। ऐसी लैंड खरीदने वाले को ही पहले सोचना चाहिए था कि इसके डॉक्यूमेंट्स हैं कि नहीं है। तो जब इलीगल एनक्रोचमेंट मीन्स एनक्रोचमेंट, तो हम इस चीज़ को welcome करते हैं, क्योंकि ऐसा है सरकारी ज़मीन जब ये रिट्रीव होगी तो पब्लिक यूटिलिटी के लिए काम आएगी, चाहे इसमें हॉस्पिटल बनेंगे, चाहे इसमें आपके स्कूल बिल्डिंग्स बनेंगी, पार्किंग प्लेस बनेंगे या पार्क्स बनेंगे, पब्लिक की वेलफेयर है ही पब्लिक की लैंड है। जो लोग पावर में थे उन लोगों ने अपनी पावर को मिसयूज़ करते हुए ये पावर को मिसयूज़ करके अपने रिश्तेदार को, अपने नियर एंड डियर्स को वो जगह अलॉटमेंट कर दी, चाहे इलीगल की और सही।